Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। नोबेल पुरस्कार 2022 की घोषणा हो चुकी है और इस हफ्ते नोबेल पुरस्कार अलग-अलग क्षेत्रों में प्रदान किए जाएंगे। तो सबसे पहले मेडिसिन के लिए नोबेल पुरस्कार 2022 की घोषणा की गई है। तो जो svante pääbo हैं उन्हें 2022 का मेडिसिन का नोबेल पुरस्कार मिल चुका है। तो दोस्तों 10 दिसंबर को ये पुरस्कार प्रदान किए जाएंगे। इस अक्टूबर के जो पहला सप्ताह है इसमें दोस्तों इनकी घोषणा की जाएगी और फिर 10 दिसंबर को ये जो पुरस्कार हैं ये प्रदान किए जाएंगे। अब हम बात करते हैं 2022 के मेडिसिन के नोबेल पुरस्कार की। तो sweden के वैज्ञानिक हैं svante pääbo, तो इन्हें फिजियोलॉजी या मेडिसिन के लिए नोबेल पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। उन्हें यह पुरस्कार किसके लिए मिला है? तो विलुप्त हो चुके निएंडरथल मानव के जीनोम का सीक्वेंस तैयार करने के लिए उन्हें यह पुरस्कार मिला हुआ है। ठीक है, जो निएंडरथल मानव है वो चालीस हजार साल पहले विलुप्त हो गया था, तो उसके जीनोम की खोज की है। तो दोस्तों ये बहुत कठिन काम होता है कि चालीस हजार साल पहले विलुप्त हो चुके जीव के जीनोम की खोज करना। तो उन्होंने असंभव कार्य को संभव बनाया है, इसलिए उन्हें नोबेल पुरस्कार मिला है 2022 का। दोस्तों svante pääbo ने इंसान की जो निएंडरथल नाम की जो विलुप्त हो चुकी प्रजाति थी उसके जीनोम की खोज के दौरान उन्होंने एक ऐसी टेक्निक को विकसित किया जिससे किसी भी जीवाश्म के जीनोम तक पहुंचा जा सकता है। देखिए दोस्तों, अगर कोई जीवाश्म आज मिलता है और वो प्राणी जो है वो चालीस पचास हजार साल पहले विलुप्त हो चुका है, तो निएंडरथल इंसान की खोज के समय जो svante pääbo थे उन्होंने एक ऐसी टेक्निक की है कि आज अगर कोई जीवाश्म मिलता है तो उसके जीनोम का पता लगाया जा सकता है। जीनोम क्या होता है? जीनोम किसी कोशिका के भीतर जीन्स की जानकारी वाले सेट होते हैं और जीनोम के भीतर डीएनए होता है और उस डीएनए में उस जीव की पूरी आनुवांशिक जानकारी रहती है, तो इसे हम जीनोम बोलते हैं। अब बात कर लेते हैं दोस्तों svante pääbo के बारे में। तो इनका जन्म हुआ था 20 अप्रैल 1955 को sweden के stockholm में। 1986 में उपसाला यूनिवर्सिटी से उन्होंने पढ़ाई की और वहीं से उन्होंने पीएचडी भी हासिल की है। उनके पिता थे सुने वर्ग स्ट्रोमी, वो भी एक बायोकेमिस्ट थे। उन्हें भी दोस्तों 1982 में नोबेल पुरस्कार मिल चुका है, यानी पिता और पुत्र दोनों को नोबेल पुरस्कार मिला है इनकी महान उपलब्धियों के लिए। दोस्तों डीएनए को लेकर काफी काम किया है svante pääbo ने, उन्हें पैलियोजेनेटिक्स के तौर पर जाना जाता है। पीएचडी में जो उनका विषय रहा है जिस पर उन्होंने research की है, तो उनका सब्जेक्ट रहा है ई नाइनटीन प्रोटीन और एडिनो वायरस, तो इस सब्जेक्ट पर उन्होंने पीएचडी की है। दोस्तों नोबेल पुरस्कार की बात कर रहे हैं तो इससे जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट डिस्कस करते हैं।
नोबेल पुरस्कार जिसे दुनिया का सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार माना जाता है, तो अठारह सौ पंचानवे में नोबेल पुरस्कार की स्थापना हुई। इन पुरस्कारों को वैज्ञानिक और इन्वेंटर अल्फ्रेड बर्नहार्ड नोबेल की वसीयत के आधार पर दिया जाता है। यानी जो alfred nobel की वसीयत थी उसके आधार पर ये नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं। 1901 में पहली बार नोबेल पुरस्कार दिए गए थे। शुरुआत में केवल फिजिक्स, मेडिसिन, केमिस्ट्री, साहित्य और शांति के लिए दिए जाते थे, लेकिन उन्नीस सौ उनहत्तर में पहली बार दोस्तों इकोनॉमिक्स के लिए भी यह पुरस्कार दिए गए हैं। अब तक दुनिया भर के 975 ऐसे शख्सियत हैं और संस्थान हैं जिन्हें नोबेल पुरस्कार दिए जा चुके हैं और अब तक 609 नोबेल पुरस्कार दिए जा चुके हैं। तो दोस्तों ये सभी पॉइंट आप नोट करिएगा, आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड करें, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। Telegram Channel ज्वाइन कर लें, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। दोस्तों ऐप पर आपको पीडीएफ मिल जाएंगे, टेस्ट मिल जाएगा। तो पीडीएफ और टेस्ट के लिए आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लें। मंथली करंट अफेयर्स, वर्तमान में कौन क्या और साइंस के 1000 से अधिक प्रश्नों का जो पीडीएफ है ये सभी आपको ऐप पर मिल जाएंगे, तो आप इन्हें डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों गूगल प्ले स्टोर से भी आप हमारा ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा। गूगल प्ले स्टोर पर आपको Studykar सर्च करना है। Studykar जैसे ही आप सर्च करेंगे तो आपको ऐप मिल जाएगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें और शेयर करें सभी दोस्तों को सभी social media प्लेटफॉर्म पर। जय हिंद, वंदे मातरम।